कल का जो आंदोलन हुआ सीटेट बीटेट वाले के साथ, जो भी साथियों के साथ हुआ, वो भी बहुत ही गलत हुआ। तेजस्वी जी उप मुख्यमंत्री के रूप में, उनसे हम लोगों को बहुत उम्मीद है, लेकिन कल जो भी हुआ बहुत ही गलत हुआ। कि जब सीट एक लाख से ऊपर है हाई स्कूल में, तो हम क्यों तीस हज़ार छः सौ पचहत्तर की हम डिमांड करें? सीटेट बीटेट वाले लोग के भी सीट सफिशियंट है, डेढ़ लाख से ऊपर है रिक्तियां खाली। जब Bihar में इतने सारी रिक्तियां खाली है तो हम संपूर्ण बहाली की हम बात क्यों नहीं करें? भाजपा का जो मैनिफेस्टो था वो सिर्फ सिर्फ पार्टी अलायंस तक था। ये मोदी जी का चौदह में उन्होंने इलेक्शन के घोषणा पत्र में दो करोड़ हर साल देने की बात की थी, लेकिन कितने लोगों को रोजगार मिला?
Bihar में एक नई सरकार बन गई है। पिछली बार जो सरकार थी एनडीए की सरकार, वो गिर चुकी है और Bihar में महागठबंधन की सरकार बन गई है। 20 लाख नौकरी और रोजगार, यानी 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोजगार मिलने वाला है। हालांकि ये वादा एनडीए सरकार में किया गया था और महागठबंधन की सरकार बनने के लिए 10 लाख नौकरी का वादा तेजस्वी यादव ने कहा था, लेकिन महागठबंधन की सरकार बनी है और NITISH कुमार ने 15 अगस्त को ये वादा कर दिया है कि 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोजगार देंगे, लेकिन रोजगार कैसा दिया जा रहा है? सीटेट बीटेट के अभ्यर्थी कल सड़कों पर उतरे थे और एडीएम ने जिस तरीके से एक अभ्यर्थी को पीटा है, अब सभी अभ्यर्थियों में आक्रोश है। सीटेट बीटेट के अभ्यर्थी हों चाहे STET के अभ्यर्थी हों, सभी में एक आक्रोश है कि इस तरीके से हम लोग कभी भी नौकरी के लिए सड़क पर उतरेंगे और आप इस तरीके से पीटिएगा तो कैसे काम चलेगा। STET के अभ्यर्थी हैं हमारे साथ और काफ़ी समय से ये लोग भी आंदोलन करते हैं, सड़कों पर उतरते हैं, लाठियां खाते हैं, लेकिन नौकरी नहीं मिलती है। नई सरकार से एक नई उम्मीद थी, लेकिन कल वो भी उम्मीद लगभग लगभग टूट ही गई है। STET अभ्यर्थी बंटी हमारे साथ मौजूद है। बंटी जी, कल जिस तरीके से एडीएम साहब ने एक अभ्यर्थी को पीटा, क्या लगता है कि नौकरी मिलेगी या सिर्फ लाठी ही मिलेगा?
सबसे पहली बात, इंडिया टॉप चैनल, आप हमेशा आपका चैनल हम लोग के लिए सक्रिय मुद्दाओं के साथ उठाते रहे हैं। और मैं आपको बता दूं शशांक भाई, ये बहुत बड़ा समय था और हमको लगता है कि आज सरकार कहीं ना कहीं बदली है और हमें पूरा विश्वास है कि सरकार कहीं ना कहीं एक सही दिशा में कदम उठाएगी। जो भी हमारे साथी कल आंदोलन और प्रोटेस्ट कर रहे थे, सबसे बड़ी बात है हमें बहुत दुख हुआ इस सरकार के अथॉरिटी अधिकारी पे, लॉ एंड ऑर्डर जो थे एडीएम के के सिंह, उनके बारे में जो जो जितना भी मतलब निंदा किया जाए कम है। उनको चार्जेस करने थे लेकिन इस तरह के चार्जेस नहीं कर, करने थे। हाथ में तिरंगा है, उनके ऊपर आप लाठी चला रहे हैं और कहीं भी चोट लग सकता था, कुछ भी हो सकता था। ये जो भी हुआ बहुत ही गलत हुआ। सरकार चाहे किसी की भी रहे, आज जो कहीं ना कहीं विपक्ष में है वो सत्ता पक्ष में है, और जो आज जो कल तक सत्ता पक्ष में थे आज वो विपक्ष में है। इस बात को समझिए। हम लोगों का एक जेन्युइन मांग है और जेन्युइन मांग के साथ पटना में हम लोग लगातार आए। हम आपको पता है कि हम खुद STET की मांग को लेके हमेशा पटना के सड़कों पे और पटना के हर जगह पे प्रोटेस्ट किए। कई बार हमारे ऊपर भी चार्जेस हुए हैं। आपको वो दिन भी याद होगा जब हम लोग प्रोटेस्ट करते थे, जून के माह में 21 जून को जब कॉलम लगा के रिजल्ट दिया था मेरिट और नॉट मेरिट का, तो 24 तारीख से मैं लगातार हमारे साथियों के साथ मैं पटना के अंदर में हाई कोर्ट हो, चाहे आप Bihar विद्यालय परीक्षा समिति हो, चाहे सचिवालय हो, हर जगह पे हम लोगों ने प्रोटेस्ट किया। 29 जून का प्रोटेस्ट आपको याद होगा, पाँच पाँच सौ एस टी एफ के जवान को बुला लिया गया था और कई सारे चार्जेस उस समय भी हुए थे और बहुत सारे हमारे साथियों को सचिवालय थाना में अरेस्ट कर लिया गया था। तो उन दिनों भी बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण और मतलब गलत व्यवहार हुआ, ये चीज़ नहीं होना चाहिए था। मैं आपको बता दूं, आज का जो कल का जो आंदोलन हुआ सीटेट बीटेट वाले के साथ, जो भी साथियों के साथ हुआ, वो भी बहुत ही गलत हुआ। मैं आपको बता दूं शशांक भाई, प्रोटेस्ट आप करने का आपका अधिकार है और अधिकार में ये होता है कि कुछ जगह चिन्हित है, ये बात मैं हम लोग जानते हैं कि हमेशा वो कहते रहे हैं लॉ एंड ऑर्डर कि आप लोग आप लोग का स्थल है धरना स्थल गर्दनी बाग, वहाँ आप प्रोटेस्ट किए। लेकिन आज एक अगस्त से लगातार वो लोग आंदोलन कर रहे हैं। बीच में अनफॉर्चुनेट सरकार भी बदली, जो एनडीए की सरकार थी वो कहीं कहीं महागठबंधन की सरकार बनी, उसमें ज़रूर NITISH कुमार मुख्यमंत्री के चेहरे के रूप में आए और सामने जो अभी हैं आए हैं अभी वर्तमान में आप तेजस्वी जी उप मुख्यमंत्री के रूप में, उनसे हम लोगों को बहुत उम्मीद है। लेकिन कल जो भी हुआ बहुत ही गलत हुआ।
अच्छा, एक बात बताइए, तेजस्वी यादव भी इस बात को कह रहे हैं बार बार, और जो नए शिक्षा मंत्री बने हैं चंद्रशेखर जी, वो भी एक इस बात को कह रहे हैं कि अभी सरकार बने हुए लगभग 10 दिन हुआ है, एक बार फ्लोर टेस्ट हो जाने दीजिए, उसके बाद पूरे मामले को मुझे समझ लेने दीजिए, उसके बाद आप लोग कहिए हम आपको नौकरी देंगे।
जी जी जी।
तो क्या लगता है कि वाकई में अभ्यर्थियों को थोड़ा इंतजार करना चाहिए या आप लोग इंतजार करते करते थक गए हैं, अब इंतजार नहीं करना चाहिए?
देखिए, एक बात मैं आपको बता दूं, कोई भी सरकार है, कोई भी चीज़ है तो उसमें टाइम तो लगता है शशांक भाई, और ये भी गवर्नमेंट सेक्टर है, आप इस बात को समझिए। हम मानते हैं कि हम लोग का मांग लगातार उन्नीस से हम लोग लगातार मतलब इस चीज़ को लेके क्रियान्वयन कर रहे थे और 21 में जो जब रिजल्ट आया और सीटेट वाले भी 19 वाले बहुत सारे हैं, 20 में बहुत सारे पास आउट हैं, बीटेट वाले भी हैं, 17 से जो इंतज़ार कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं गुस्सा जायज़ है, मैं मानता हूँ। STET में हम लोग खुद 21 से लगातार हम लोग संघर्ष कर रहे हैं पटना की सड़कों पर, कई जगह पर मैं खुद हॉस्पिटलाइज हुआ, आपको पता है। तो इस बात को समझना लाजमी है। हम लोग भी मिले हुए थे, मैं खुद परसों जाके तेजस्वी जी से मिला, माननीय उप मुख्यमंत्री जी से मिला और पूरा आश्वासन उन्होंने दिया कि फ्लोर टेस्ट 26 तक हमको अपना अपना फ्लोर टेस्ट में हमको कहीं कहीं मैंडेट साबित कर लेने दीजिए, उसके बाद हम शिक्षा मंत्री से और NITISH कुमार जी से इस बारे में हम विचार कर रहे हैं। नौकरी हमारे संज्ञान में है और नौकरी हम देंगे। और जहाँ तक आपको मैं एक बात बता दूं शशांक भाई, इस सरकार में अब देखिए जितने भी मेन स्ट्रीम चैनल हैं, आपका चैनल तो सशक्त आवाज़ बना हुआ है STET का, चाहे वो बीटेट का सीटेट का, आप हमेशा कवर किए हैं। तो मैं आपको बता दूं, इस सरकार ने जिस तरह से अभी आया महागठबंधन की सरकार, तो यहाँ पे रोजगार की अब बात होती, नौकरी की बात होती, ये बहुत बड़ी बात है और नौकरी भी कहीं ना कहीं मिलेगी, ये बात मैं पूर्ण विश्वास है, क्योंकि जिस तरह से 15 अगस्त पूर्व में भी झंडा तोलन करते रहे NITISH कुमार जी, लेकिन उनका कभी भी देखिएगा मैनिफेस्टो में उन्होंने 20 लाख नौकरी देने की बात नहीं की थी। वर्तमान सरकार में कहीं ना कहीं इस बात पे चर्चा चल रहा है, मेन स्ट्रीम मीडिया भी देख लीजिए, जा रहे जितने सारे चैनल हैं सब इस मांग को उठा रहे हैं और सशक्त से उठा रहे हैं। तो ये बहुत ही खुशी की बात है। मैं आपको बता दूं, तेजस्वी जी से जो हमारी बात हुई थी, हम लोग की टीम गए हुए थे, हम लोग थे, अनिल जी भी हमारे साथ आ गए हैं मेरिट।
अनिल जी आ गए हैं, मेरिट के जो अभ्यर्थी अनिल है जो नेतृत्व करते रहते हैं वो आपके साथ है।
हाँ अनिल जी भी हम, हाँ अनिल जी जी हाँ एकदम। हम लोग देखिए, हम लोग की संपूर्ण बहाली की मांग है, संपूर्ण बहाली। जित देखिए कोई भी विवाद नहीं है, सरकार के द्वारा लगाया हुआ विवाद।
बताओ अब मेरिट और नॉट मेरिट नहीं है। नहीं नहीं, आप लोग लड़ते थे ना आपस में, कई बार लड़े हैं आप आपस, और कई बार हमने कहा है कि आप लोग साथ में आ जाइए, लेकिन कई बार मेरिट के तरफ से नहीं हो पाता था, समन्वय नहीं बैठ पाता था, नॉट मेरिट की तरफ से समन्वय नहीं
लड़, लड़ते थे, लड़े लड़ एक देखिए शशांक भाई एक बात बता दी, लड़ने का आप अपने अधिकार के लिए लड़ते हैं, वो आपका मांग है, जायज़ मांग है, लेकिन आप किसी को सामने वाले को नीचा करके आप अपने आप को ऊंचा रखना चाहते हैं, वो गलत है। हम भी लड़ रहे हाँ, अब अनिल जी का भी अपना जायज़ मांग है भाई कि जब सीट एक लाख से ऊपर है हाई स्कूल में, तो हम क्यों तीस हज़ार छः सौ पचहत्तर की हम डिमांड करें, हम पूरा संपूर्ण बहाली की बात हम क्यों ना करें।
तो वो अब अनिल जी आपके साथ,
सीटेट बीटेट वाले लोग के भी सीट सफिशियंट है, डेढ़ लाख से ऊपर है रिक्तियां खाली। जब Bihar में इतने सारी रिक्तियां खाली है तो हम संपूर्ण बहाली की हम बात क्यों नहीं करें। और एक बात शशांक भाई मैं आपको बता दूं, जब भी नोटिफिकेशन आएगा, मैं हमेशा अपने साथियों को कहता रहा हूं, सीटेट बीटेट वाले भाइयों को भी मैं कह रहा हूं, आप लोग एक पटल पे आइए। आपको पता है दिलीप जी हमेशा एस एस, Bihar एसएससी के मामला को उठाते रहे, वो हमेशा हम लोग को कहते रहे। राजेंद्र सर जो पुराने रहे थे, one two five six two eight के जो रहे हैं, वो भी प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, वो भी हमेशा बोलते थे, वो भी कहते थे कि आप लोग एक साथ आइए, क्योंकि एक साथ आइएगा तो शायद आपकी ताकत मजबूती से।
मतलब जितने भी शिक्षक अभ्यर्थी हैं, CTET BTET STET सभी लोग, लगभग इनकी संख्या लाखों में है।
हाँ जी जी सब, हाँ सभी लोग और लाखों में है। और मैं आपको बता दूं, एकदम क्लियर है, छठा चरण हाई स्कूल का भी चल रहा है, प्लस टू वाले का चल रहा है, इस माह में क्लियर हो जाएगा। मैं आपको बता दूं, जब भी नोटिफिकेशन आएगा, हम, मैं मानता हूं कि हमारे छोटे भाई लोग को ये बात का तकलीफ हो रहा होगा कि आप बंटी जी इस तरह से बोल रहे हैं, लेकिन मैं सच सच बता रहा हूं, नोटिफिकेशन जब भी आएगा वो सबों का एक साथ आएगा, चाहे वो वन टू फाइव हो, सिक्स टू एट हो, या टेंथ हो, या टेन प्लस टू का हो, सबों का एक साथ आएगा, सर्कुलर एक साथ आएगा और उसमें नियमावली जो भी गवर्नमेंट ने कर दिया हम उसको हम स्वीकार करेंगे। इस और उसमें अब कहीं कोई विवाद नहीं। और हमारा मांग ही है कि संपूर्ण बहाली की बात हो, यहाँ पे कोई कंट्रोवर्सी, कोई विवाद। अभी भी कुछ लोग हैं जो इस बात को विवाद दे रहे हैं, कुछ ही अभ्यर्थियों का डिमांड हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आज के डेट में हम लोग लगातार
मैं मैं एक बार आपसे फिर कंफर्म कर लेता हूं, अनिल मेरिट के अभ्यर्थी, ठीक है, जो लगातार मेरिट का नेतृत्व कर रहे थे, मेरिट के आंदोलन में हमेशा दिखते थे और नॉट मेरिट पर हमेशा आरोप लगाते थे, वो अब एक साथ हो गए हैं।
जी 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 जी
यानी अब एसटीटी में मेरिट और नॉट मेरिट कुछ नहीं है, ऑल क्वालिफाइड।
जी जी कोर्ट का जजमेंट है, तीन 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 जजमेंट है, बोलिएगा तो मैं आपको जजमेंट की कॉपी में दिखा दूंगा।
नहीं चला भी है, कई बार चला है, लेकिन अनिल जी मानते ही नहीं थे।
चल चल नहीं, अनिल जी मान रहे हैं, अनिल जी अनिल जी मान रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि सरकार में हमें नौकरी मिलेगी, रोजगार मिलेगी।
अब मान रहे हैं
और ये बात मैं बता दूं, भाजपा का जो मैनिफेस्टो था वो सिर्फ सिर्फ पार्टी अलायंस तक था, इलेक्शन के जीतने तक था। आप देख लीजिए मोदी जी का चौदह में उन्होंने इलेक्शन के घोषणा पत्र में दो करोड़ हर साल देने की बात की थी, लेकिन कितने लोगों को रोजगार मिला? सब जगह पे प्राइवेटाइजेशन, सारे सेक्टर को प्राइवेटाइजेशन, आर्मी को देख लीजिए कहीं ना कहीं कॉन्ट्रैक्ट पे देने की बात कर दी है वो, आर्मी एयरफोर्स ने भी सब चीज़ों का बैंक प्राइवेटाइज प्राइवेटाइजेशन की ओर धकेल रहे हैं। तो इसलिए कि कहीं ना कहीं आज इस बात को समझिए, Bihar के उन अभ्यर्थियों का कहीं ना कहीं आज अगर आवाज़ है तो ये महागठबंधन की सरकार हंड्रेड परसेंट हमें विश्वास ही नहीं, पूरा यकीन है तेजस्वी जी के नेतृत्व में, माननीय NITISH कुमार जी के नेतृत्व में कहीं ना कहीं एक सही दिशा में ये काम होगी और करेंगे भी। क्योंकि जब हम लोग भी मिले थे चौबीस, ये इक्कीस तारीख को जब हम लोग मिले, आज तेईस है, परसों हम मिले थे, और जब हम मिले थे तो उनका साफ आश्वासन था कि हम सबसे पहले अपना फ्लोर टेस्ट कर लें, आप लोग का माइंड सेट में है हमारा, और आप लोग का सबसे बड़ी बात है कि आप लोग मेरिट और नॉट मेरिट, क्योंकि एक दिन पहले कुछ मेरिट के साथी लोग जरूर गए हुए थे, और जब गए हुए थे तो आप फिर वहीं पे अनिल जी थे, तो बोला नहीं सर सब एक हो गए हैं, वो लोग दो चार लोग हैं वो जो इस तरह का विरोध करते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है सर, सब हम लोग एक साथ हैं और एक आवाज़ में सर हम लोग
मतलब अब सरकार भी कह रही कि आप लोग अपना मसला हल कर लीजिए।
हमेशा हमेशा तेज प्रताप जी के पास भी जाते रहे हैं। आपको पता है कि पिछले जून माह में आंदोलन कर रहे थे मेरिट वाले साथी, जिसमें अनिल जी उनका नेतृत्व कर रहे थे, फिर कुन हाँ कुन, कुंदन जी भी नेतृत्व कर रहे थे नॉट मेरिट के तरफ से, क्वालिफाइड के तरफ से।
तेज प्रताप गए थे,
तो आप इस बात को समझिए, दोनों टीम कहीं ना कहीं अगल बगल मुश्किल से हमको लगता है सौ मीटर की दूरी पे आसपास में वो आंदोलन कर रहे थे, और अनफॉर्चुनेट उस आंदोलन में मैं जा नहीं आ नहीं पाया था पटना। लेकिन मैं आपको बता दूं उस समय भी जब जब जाते थे, जैसे पप्पू यादव आते थे या चिराग पासवान जी आते थे या हमारे विपक्ष के मंत्री ये हुआ करते थे तेजस्वी जी, वो भी आया करते थे, तो वो भी यही बात बोला करते, यार क्यों लड़ रहे हो, सरकार तुम लोग को लड़ा रही है और इस पूरे को इलेक्शन तक लेके जाना चाहती है, इसलिए आपस में मत लड़ो, आपस में एक दूसरे का ताकत बनो, मजबूत मजबूती से अपना पक्ष रखो, क्योंकि आप जब मजबूती से अपना पक्ष रखेंगे तो सरकार और सिस्टम आपको सोचने के लिए विवश हो जाएगी। इस बात को आप समझिए। मैं उन सारे सीटेड बीटेड साथियों से भी कहना चाहूँगा, उसमें बहुत सारे हमारे STET के साथी भी हैं, कल जैसे दिव्यांग जी हैं, राजमल उत्तरा जी, उनके ऊपर भी चार्जेस हुए, विकास जी थे, दीप एक आपके ये भी थे, आशीष जी थे, तो कई सारे हमारे साथी गए हुए थे, क्योंकि वो लोग already one two five six two eight में पास आउट हैं। मैं अनफॉर्चुनेट हाँ सीटेड बीटेड के अभ्यर्थी हैं, और मैं अनफॉर्चुनेट हाई स्कूल के लिए एलिजिबिलिटी हूँ, तो मैं आंदोलन में जाता हूँ, लेकिन मेरा ये मानना है कि आप लोग जब सबका एक दूसरे का कहीं काउंटर करते हैं तो शायद वो फिर मज़ा नहीं आता है।
वो सीटेड बीटेड
और ये चीज़
शिक्षा मंत्री जो थे, पिछले जो शिक्षा मंत्री थे एनडीए के सरकार में थे, वो जेडीयू के थे, ठीक है।
जी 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 जी।
ये जो सरकार बनी है इसमें जेडीयू और राजद है।
जी।
इस बार के जो शिक्षा मंत्री हैं वो राजद से हैं।
जी।
तो क्या लग रहा है कि जेडीयू के जो शिक्षा मंत्री हैं वो राजद के शिक्षा मंत्री से, मतलब राजद पार्टी से जो शिक्षा मंत्री बने उनसे समन्वय नहीं बैठ पा रहा है, या फिर सुनने में ये भी आया, सूत्रों के हवाले से खबर आई और नाम नहीं बताए जाने के लिए कहा गया है कि अपर मुख्य सचिव का फ़ोन आता है शिक्षा मंत्री के पास और कहा जाता है कि कुछ वादा मत कर दीजिएगा, मामला पेचीदा है।
देखिए, एक बात मैं आपको बता दूं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रोटोकॉल चल रहा है। अब क्या प्रोटोकॉल चल रहा है अंदरूनी हमें भी पता नहीं है, क्योंकि तेजस्वी जी से जो बातचीत से हमको जो निकल के आया, जो उनकी बातचीत में मैंने सुना और समझा जहाँ तक, क्योंकि मैं हमेशा देखिए मैं बोलता बहुत कम हूँ, लेकिन जब मैं बोलता हूँ तो कहीं ना कहीं तरीके से सारी चीज़ों को रखता हूँ। मैं आपको बता दूँ, तेजस्वी जी के संज्ञान में ये बातें हैं और सारे मंत्री के भी संज्ञान में हैं। शिक्षा मंत्री जी का स्टेटमेंट हमेशा रहा था, क्योंकि 12 मार्च के प्रेस कॉन्फ्रेंस को उन्होंने कहीं ना कहीं झुटला दिया पूरी तरह से। 55 मिनट का प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको याद है कि इतने लोग ही क्वालिफाई हैं, इतने नौकरी लोगों की नौकरी पक्की, लेकिन उस रिजल्ट को रिवाइज कर दिया और उस रिवाइज रिजल्ट में तीन सब्जेक्ट के साथ क्या विवाद हुआ सबको पता है। उसके बाद अमूमन इसने 26 का लेटर भी जारी किया, जिसके बाद कई सारे बवाल हुए, कई सारे मैटर हुए, कोर्ट केस गया, कोर्ट केस में फिर बरा, बराबर करके तीन तीन जजमेंट भी आया और आज भी कहीं ना कहीं उस मुद्दे पर जा रहे हैं। तो इस बात को समझिए, हो सकता है कि कहीं के शिक्षा विभाग के ऊपर में कहीं ना कहीं एक जो पुरजोर जो कहीं ना कहीं एक प्रेशर जो बना हुआ है, इसी लेके वो कहते होंगे जब तक कि क्लियर हम लोग नहीं हो जाएंगे, हमारी बहुमत सिद्ध नहीं हो जाएगी, जब तक कि हम सरकार में पूर्णतः अपने आप को स्थापित ना कर लेंगे, तब तक आप पहले इस बात को
उम्मीद उम्मीद है कि नौकरी इसी साल हो जाएगी।
देखिए, उम्मीद तो हंड्रेड परसेंट है। अगस्त माह में नोटिफिकेशन आनी थी, जो मेरे भी कहीं ना कहीं मैं भी हमको भी इस बात का एहसास था, लेकिन सरकार उलट गई, मतलब एनडीए का गठबंधन टूट गया और ये चीज़ जो हुआ उलट इसके जो अभी जो वर्तमान जो सरकार बनी महागठबंधन की, तो महागठबंधन का तो मैनिफेस्टो ही है नौकरी देने की बात, और इतना पूरा विश्वास है तेजस्वी जी के नेतृत्व में, माननीय NITISH कुमार जी के नेतृत्व में काम होगा, काम करेंगे और हमें पूर्ण विश्वास है। नहीं होगा तो फिर आगे की जो प्रक्रिया में होगी हम लोग फिर पटना की सड़कों पर उतरेंगे और आंदोलन करना होगा तो आंदोलन करेंगे, या जिस तरह का भी मूवमेंट होगा रिक्रिएट हमको करना पड़ेगा करेंगे। लेकिन सरकार और सिस्टम तक हम ये बात पहुंचा देना चाहते हैं कि अब अभ्यर्थियों की दर्द को अब अब और ना बढ़ाएं, कुछ ना कुछ निकाल दीजिए, कम से कम नोटिफिकेशन ही निकाल दीजिए, भले छः महीने साल भर का प्रक्रिया आप करते रहिएगा, लेकिन नोटिफिकेशन निकालिए और ऑनलाइन निकालिए, सेंट्रलाइज कीजिए, डोमिसाइल लग के आइए। डोमिसाइल लगेगा तो मैं आपको बता दूं शशांक भाई, ये अस्सी हज़ार चार सौ दो का जो आंकड़ा ये दे रहे हैं, कहीं ना कहीं आप भी कवर किए हुए थे दीपक कुमार सिंह से, जो पहले जो अपर मुख्य सचिव हुआ करते थे संजय, उन्होंने बोला कि आंकड़ा एग्जैक्ट क्या है पता नहीं, नहीं पता,
उन्होंने कहा था कि आंकड़ा एग्जैक्ट नहीं, तो लेकिन मैंने बताया था कि अस्सी हज़ार चार सौ दो, तो उन्होंने कहा कि इसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन इस पर काम चल रहा है, हम बहुत जल्द इस बारे में बताएंगे।
जानकारी नहीं है, चल रहा है,
लेकिन वो तो बदल गए, केंद्र में चले गए।
बदल गए, चले गए, सेंट्रल में चले गए। तो एक बा, इस बात को आप समझिए कि ये आंकड़ा कहीं ना कहीं उलझाने के लिए भी बनाया गया, इस बात को समझिए, इतना आंकड़ा नहीं हो सकता।
और
ये हम कंफर्म है, क्योंकि जब जब हम लोग आंदोलन करते हैं पटना के अंदर में, जब जब आंदोलन किए, कभी नहीं आए हैं, कभी नहीं, एक उनतीस कभी नहीं, कभी नहीं, वही गिने चुने, चुने चेहरे जो 10-20 नाम है, 50 नाम है,
इतना अभ्यर्थी आते हैं, कांटेक्ट भी नहीं हुआ है। जी, जैसे बताया जाता है कि पचास हज़ार not merit और तीस हज़ार मेरिट, तो ये अभ्यर्थी हैं कहाँ?
not merit, मेरिट कहाँ है? आज देखिए सीटेड बीटेड के कल जो डाक बंगला चौराहा 2000 से ऊपर, तो इस बात को समझिए, कहीं ना कहीं सरकार ने कहीं ना कहीं गुमराह करने के लिए आंकड़ा शो पीस कर दिया।
लगभग दो हज़ार से ऊपर।
लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, नोटिफिकेशन आएगा, डोमिसाइल लग के आया। कल हम परसों हमने बोला था तेजस्वी जी को, माननीय तेजस्वी जी को, कि सर हम लोग को 100% आप सर डोमिसाइल लगा के दीजिए, क्योंकि अदर स्टेट में हम लोग जाते हैं तो फाइट करते हैं। यहाँ पे होता है कि यूपी के स्टूडेंट, झारखंड के स्टूडेंट, बंगाल के स्टूडेंट, छत्तीसगढ़ के स्टूडेंट, हिमाचल के स्टूडेंट, दिल्ली के स्टूडेंट आके यहाँ का मतलब वो लाभान्वित होते हैं। बाईस हज़ार देखिए, जो पिछला जो नियोजन हुआ one two five six two eight में क्या किया, बाईस हज़ार अदर स्टेट वाले ने कहीं ना कहीं बाजी मार लिया और यहाँ के स्टूडेंट आज सड़कों पे हैं, लाठी खा रहे हैं। और मैं आपको बता दूँ, जो भी हमारे साथियों के साथ जिस तरह का भी दुर्घटना हुआ, एक हमारे साथी थे, मैं आपको बता दूँ, जिस तरह से अनिसुर रहमान जी के साथ हुआ, बहुत ही गलत हुआ। एक हमारे साथी थे रामजीवन जी, उनकी धर्मपत्नी जी, उनके साथ भी एक संवेदनाएं हमारी बनी है, वो भी एक्सीडेंट हो गए परसों। और पीएमसीएच में, हाँ एस टी वो आ रहे थे,
एस टी के आपके अभ्यर्थी हैं, सुनने में आया सुनने में आया है कि आ रहे थे, हाजीपुर से आते हैं तो आ, आ रहे थे तो उनका एक्सीडेंट हो गया।
हाँ जी, उस पार से आ रहे थे, चिड़ैया टावर के पास पीछे से ऑल्टो वाले ने उसको ठोक दिया।
हाँ, तो तो उस उस बारे में भी चर्चा करनी थी कि वो कैसे हैं, क्या मतलब।
बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन में है, फादर उनके नहीं हैं, बच्चे दो छोटे छोटे हैं, उन, उनके साथ सुन के बहुत ही हमारा भी हृदय, पीएमसीएच में ही एडमिट है, पूरा बैंडेज लगा हुआ है और उनकी पत्नी का भी पूरा जो है ये यहाँ पर का हड्डी पूरा घसक गया है, टूट गया है।
अभी अभी पीएमसीएच में है
अब साल भर लगेगा कि
तो क्या एस टी अभ्यर्थी उनके साथ खड़े हैं?
निश्चित तौर पे खड़े हैं, कुछ मदद भी हम लोग करने का कर रहे हैं, मेंटली सपोर्ट कर रहे हैं, फिजिकली सपोर्ट कर रहे हैं, इकोनॉमिकली सपोर्ट कर रहे हैं, सपोर्ट करना भी चाहिए। मैं Bihar के ऐसे मैं कभी इन सब चीज़ों में बिलीव नहीं करता हूँ, लेकिन मैं अपने कुछ साथियों से ये ज़रूर कहूँगा जिनसे जो बनता है उनके उनका उनको मदद करें, क्योंकि एक सहयोग की राशि और एक सहयोग ज़रूरी है। क्योंकि कोई भी साथी अगर आपका पटना में आंदोलन, मैं आपको पता है लास्ट टाइम मैं खुद आंदोलनरत था, आप मौजूद थे सचिवालय के सामने जो हम हॉस्पिटलाइज हुए, सुवंत जी का, ईबीआई वैशाली जी का, हमारे मृणा भाई का, कुंदन भाई का, सबका बहुत बड़ा सहयोग रहा, हाँ सपोर्ट किया और हॉस्पिटलाइज किया।
बेहोश हो गए सबने आपको ले हॉस्पिटल लेके गया।
तो वहाँ पे भी हमको सुबंत भाई जी ने, उनके बड़े भाई ने बहुत अच्छा सपोर्ट मिला वहाँ पे हमको, मतलब एक तरह से जिस तरह से भी मिलना चाहिए मेंटली बूस्टअप। तो इस बात को समझिए, हम चाहते हैं कि जिस तरह का भी हो आप लोग सहयोग कीजिए। और इस तरह की चीज़ों में होता क्या है कि अमूमन जब इस तरह का दर्द दिखता है, जैसे अभी अंशुमन रहमान जी के साथ देख रहे हैं, अब जैसे रामजीवन जी के साथ देख रहे हैं, पिछले बार अमोद किंदवार जी का ही देख लीजिए, हमारे साथी थे जो वो भी बेहोश होकर पीएमसीएच हॉस्पिटलाइज हो गए। तो मतलब बहुत ही अनफॉर्चुनेट।
ये नौकरी लेने के चक्कर में जान भी जा सकती है।
जान भी जा सकती है। कल जिस तरह से चार्जेस हुए, क्या लगता है किसी की भी जान जा सकती है? कोई बहुत सारे पत्रकार बंधु को भी हमारे चार्जेस हुए। मैंने बोला मैंने बोला था, तेजस्वी जी को भी बोला था कि सर जिस तरह से चार्जेस हो रहे हैं वो गलत है सर। लोकतंत्र में सबको आवाज़ उठाने का अधिकार है और सही तरीके से रखने का अधिकार है। और आपको एक बात बता दें शशांक भाई, आपने तो हमेशा आपका इंडिया टॉप हर मोड़ पे हर तरीके से आपका वर्क करते रहे और हर तरीके से अभ्यर्थियों का मुद्दा हो, अभ्यर्थियों की आवाज़ आप बनते रहें पटना के अंदर में, Bihar के अंदर में। तो मैं Bihar के उन अड़तीसों जिला के अभ्यर्थियों से मैं कहना चाह रहा हूँ, सरकार का फ्लोर टेस्ट 26 को हो जाएगा। हमको लगता है कहीं ना कहीं उसके ऊपर जरूर कहीं ना कहीं सरकार एक्शन लेगी। NITISH कुमार जी के संज्ञान में देने के लिए हम लोग तत्पर हैं और लगे हुए हैं। पटना जब जब हम हमको रिकॉल होगा, मेरा खुद इधर वायरल फीवर से मैं ग्रसित हूँ, कल से ही मैं मैं खुद था, मैं कल भी नहीं रह पाया अनफॉर्चुनेट, लेकिन अभी पटना हूँ, आज रात मैं भी निकल रहा हूँ, लेकिन मैं फिर आऊँगा और आपकी आवाज़ और आप लोग की ताकत बनूंगा और कहीं ना कहीं The India Top आपकी आवाज़ हमेशा रहा है। और मैं चाहूँगा कि आप लोग भी कहीं ना कहीं जब जब ज़रूरत पड़े, जिस तरह का भी सपोर्ट हो वो आप लोग कीजिए। पटना आके अपने तरीके से कहीं ना कहीं अपने साथियों का आ, साथ दें ताकि जल्द से जल्द सातवां चरण का नोटिफिकेशन सरकार, ये Bihar सरकार निकाले।
तो STET अभ्यर्थी बंटी जी हैं, लगातार आंदोलन करते रहते हैं, कई बार इनके ऊपर भी लाठियां बरसी हैं और कई बार ऐसा हुआ है कि हॉस्पिटलाइज भी हुए हैं, लेकिन इन्हें नौकरी कब मिलेगी? नई सरकार बनी है, उम्मीद बहुत है नई सरकार से, नई जो शिक्षा मंत्री हैं उनसे भी बहुत उम्मीद है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि हम दिल्ली मॉडल यूज करेंगे, तो इन्हें भी बहुत खुशी है कि चलिए कम से कम दिल्ली मॉडल आइए, स्कूल को दुरुस्त कीजिए, स्कूलों में शिक्षक की बहाली कीजिए, ताकि हम लोग जाकर बेहतर भविष्य, Bihar के बेहतर भविष्य के लिए काम कर पाएँ। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.